Guys आज के इस वीडियो में मैं कुछ इंटरेस्टिंग english words के बारे में बात करूंगा। इनमें कुछ phrases भी होंगी, कुछ phrasal verbs भी होंगी और कुछ idioms भी होंगी। तो चलिए गाइस फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले मैं बात करूंगा the grocery store is near my house, it is very convenient for me. यहाँ पर ग्रोसरी स्टोर का मतलब होता है किराने की दुकान, मतलब जो जनरल स्टोर्स होते हैं उनको ग्रोसरी स्टोर्स भी बोल सकते हैं। कन्वीनियंट यहाँ पर एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कुछ है जो सुविधाजनक है या फिर आसान है। तो यहाँ पर सिंपल ये बोला जा रहा है कि जो ग्रोसरी स्टोर है वो मेरे घर के पास है, मतलब किराने की दुकान मेरे घर के पास है, तो ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा सुविधाजनक है, मतलब मुझे इधर उधर सामान खरीदने के लिए दूर नहीं जाना पड़ता, तो ये मेरे लिए सुविधाजनक है। नेक्स्ट मैं बात करूंगा it was unprecedented move by Modi. यहाँ पर अनप्रेसिडेंटेड सिंपली एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कुछ है जो पहले कभी नहीं हुआ है, मतलब बिल्कुल अनोखा है। तो यहाँ पर सिंपल ये बोला जा रहा है कि मोदी जी के द्वारा एक ऐसा कदम उठाया गया जो पहले कभी नहीं किया गया था या फिर जो पहले कभी नहीं हुआ था। Next one is stop procrastinating, you will not get this chance again. यहाँ पर प्रोक्रास्टिनेट सिंपल एक वर्ब है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ के लिए टाल मटोल करना या फिर किसी चीज़ के लिए विलंब करना, मतलब देरी करना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि देरी करना बंद करो या फिर टाल मटोल करना बंद करो, तुम्हें ये मौका दोबारा नहीं मिलेगा। Next one is what should I integrate into my videos, let me know into comments. यहाँ पर इंटीग्रेट सिंपली एक वर्ब है, इसका मतलब होता है किसी एक चीज़ को किसी दूसरी चीज़ में जोड़ देना या फिर दोनों चीज़ों को आपस में जोड़ देना, दोनों को बोलने का सेंस सेम है। तो यहाँ पर मैं सिंपली पूछना चाह रहा हूँ आपसे कि मुझे अपनी वीडियोस में क्या जोड़ना चाहिए, मतलब मुझे अपनी वीडियोस में क्या क्रिएटिविटी लानी चाहिए, आपके अनुसार जो कुछ भी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Next one is tigers are thin on the ground these days. यहाँ पर be thin on the ground simply एक ईडियम होती है, इसका मतलब होता है कि कोई चीज़ है या फिर कोई पर्सन है वो बहुत ही कम मात्रा में अवेलेबल है, मतलब बहुत ही कम बचा है। तो यहाँ पर सिंपल ये बोला जा रहा है कि जो बाघ हैं वो आजकल बहुत ही ज़्यादा कम बचे हुए हैं या फिर बहुत ही ज़्यादा कम मात्रा में अवेलेबल हैं। नेक्स्ट मैं बात करूँगा she was really baffled between two dresses to wear. यहाँ पर बैफल्ड सिंपली एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा उलझन में होना या फिर किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा असमंजस में होना। तो यहाँ पर सिंपली ये बोला जा रहा है, मतलब उस लड़की के सामने दो ड्रेसेस थी पहनने के लिए, तो वो दो ड्रेसेस में से कौन सी पहने, तो इस चीज़ को लेकर वो सच में बहुत ज़्यादा उलझन में थी या फिर असमंजस में थी। Next one is car ran into pavement near cafe.
यहाँ पर रन इनटू सिंपली एक phrasal verb है, इसका मतलब होता है अचानक से किसी पर्सन से या फिर अचानक से किसी चीज़ से टकरा जाना विद फोर्स, मतलब फोर्सफुली किसी के साथ टकरा जाना। पेवमेंट सिंपली एक नाउन है, इसका मतलब होता है लोगों के चलने के लिए रोड के किनारे जो पत्थर से या फिर ईंट का जो फुटपाथ बनाया जाता है उसको पेवमेंट कहते हैं। तो यहाँ पर सिंपली इसका मतलब होगा एक तेज़ी से आती हुई कार अचानक से फुटपाथ से टकरा गई। Next one is that was very mortified moment for me when I made mistake. यहाँ पर मॉर्टिफाइड सिंपली एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कुछ है या फिर कोई पर्सन है जो शर्मिंदाजनक है या फिर लज्जाजनक है। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जब मैंने गलती की तो वो पल मेरे लिए बहुत ज़्यादा लज्जाजनक था या फिर शर्मिंदाजनक था। Next one is why is a study table cluttered. यहाँ पर क्लटर्ड सिंपली एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कुछ है जो साफ सुथरा नहीं है, मतलब अस्त व्यस्त है, इधर उधर चीज़ें फैली हुई है, कोई कमरा हो सकता है। तो यहाँ पर स्टडी टेबल के बारे में बात की जा रही है। तो यहाँ पर सिंपली आप किसी से पूछ रहे हो कि तुम्हारी जो स्टडी टेबल है, मतलब तुम्हारी जो पढ़ाई करने वाली टेबल है वो साफ़ सुथरी क्यों नहीं है, उस पर चीज़ें अस्त व्यस्त क्यों हैं, सारी चीज़ें इधर उधर क्यों फैला रखी है आपने। Next one is I called my friends around for birthday party. यहाँ पर कॉल अराउंड सिंपली एक phrasal verb है, इसका मतलब होता है कि बहुत सारी जगहों पर कॉल करना या फिर बहुत सारे लोगों को कॉल करना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि मैंने अपने जन्मदिन की पार्टी के लिए अपने सारे दोस्तों को कॉल किया या फिर सारी जगह पर कॉल किया जहाँ पर भी मेरे दोस्त रहते हैं। नेक्स्ट मैं बात करूँगा please pass the news on me. यहाँ पर पास ऑन समथिंग या फिर पास समथिंग ऑन सिंपली एक phrasal verb है, इसका मतलब होता है कि कोई ऐसी चीज़ है जो आपको किसी ने दी है और अब वो आप किसी और को देते हो, तो इसका मतलब ये होगा कि आप उस चीज़ को पास ऑन करते हो। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि कृपया जो खबर है उसको मुझे पास ऑन कर दो, मतलब उसको मुझे भी बता दो जो खबर आपको किसी ने दी है। नेक्स्ट मैं बात करूंगा fasten your shoe laces lest you should fall down. यहाँ पर फासन सिंपली एक वर्ब है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को बांधना, मतलब बांध कर टाइट कर देना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो तुम्हारे जूतों के फीते हैं उन्हें बांध लो, कहीं तुम गिर ना जाओ। नेक्स्ट मैं बात करूँगा she is wearing a clingy dress. Clingy simply यहाँ पर एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कुछ है जो चिपका हुआ है, मतलब किसी चीज़ से चिपका हुआ है, या फिर जैसे ये टी शर्ट मैंने पहनी हुई है, ये टी शर्ट मेरी बॉडी से चिपकी हुई है, तो ये मतलब ये टी शर्ट मेरी बॉडी से क्लिंगी है। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि उस लड़की ने एक ऐसी ड्रेस पहनी हुई जो उसकी बॉडी से बिल्कुल चिपकी हुई थी, मतलब बहुत ज़्यादा टाइट ड्रेस उसने पहनी हुई थी। सिंपली आप ये बोलना चाह रहे हैं। नेक्स्ट मैं बात करूंगा I did workout continuously for two hours, it was very gruelling. यहाँ पर ग्रूलिंग सिंपली एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कुछ है जो बहुत ज़्यादा थकाऊ है, मतलब बहुत ज़्यादा थका देने वाला है। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि लगातार दो घंटों तक काम मैंने किया तो ये बहुत ज़्यादा थकाऊ था या फिर ये बहुत ज़्यादा थका देने वाला था, इसकी वजह से मैं बहुत ज़्यादा थक गया था। नेक्स्ट मैं बात करने वाला हूँ the battery of my mobile is going to run out. Run out simple यहाँ पर एक phrasal verb है, इसका मतलब होता है कि कुछ समाप्त हो जाना या फिर कुछ ख़त्म हो जाना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो मेरे मोबाइल की बैटरी है वो ख़त्म होने वाली है या फिर ऐसी कगार पर पहुँच गई है कि वो ख़त्म होने वाली है, उसकी बैटरी डाउन होने वाली है। Next one is I have taken to strolling after having my dinner. यहाँ पर टेक टू सिंपली एक phrasal verb होती है, इसका मतलब होता है कि आदत के तौर पर कुछ करना नियमित रूप से शुरू कर देना, मतलब किसी चीज़ की आदत लग जाना और वो रोज़ करना शुरू कर देना। और यहाँ पर स्ट्रॉल सिंपली एक वर्ब है, इसका मतलब होता है कि टहलना, मतलब मज़े लेते हुए टहलना। जैसे खाना खाने के बाद आप आराम से मज़े लेते हुए टहलते हैं फूड को डाइजेस्ट करने के लिए, तो उसको भी स्ट्रॉल बोल सकते हो। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि अपने रात के खाना खाने के बाद मुझे टहलने की नियमित रूप से आदत पड़ गई है। So that's it guys for this video. Guys अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देख ली है तो मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट्स में टू थ्री वन टाइप करके मुझे कमेंट करके बताइए, इससे मुझे पता चल जाएगा कि आपने वीडियो को लास्ट तक देखा है। So thank you so much for watching this video. I will catch you in the next video. Take care.